क्या ये 6000 का wrist phone हमारे 6000 के smartphone को replace कर सकता है वो तो test करने के बाद ही पता चलेगा देखो चाहे wrist phone हो या फिर smartphone दोनों को ही आप हाथ पे wear कर सकते हो तैन wrist phone की battery को दिन में 2 बर charge करना पड़ता है वही smartphone को सिर्फ एक बार और wrist phone से हम बस WhatsApp पे chat कर सकते हैं लेकिन smartphone से video calling बाकि wrist phone में सिर्फ एक sim guard लगा पाओगे वही 6000 के smartphone में 2 बाकि कुछ लोग इस wrist phone का use करके एक्जाम में पास तो हो जाएंगे लेकिन smartphone से राद भर पढ़ने वाले लड़के जिन्दिगी में कुछ बड़ा करके दिखाएंगे और मालो अगर आपको wrist phone से किसी को payment करनी है तो सबसे पहले आपको पूरी UPI ID डालनी पड़ेगी क्यामरा हमें wrist phone में नहीं मिलता जिस वयसे आपको paytm की जगा जी पे करना पड़ेगा अब ये google पे लेकिन एक smartphone में आपको just QR scan करना है और payment हो जाएगी वैसे क्या ये wrist phone हमारे smartphone को replace कर सकता है comment करके बताओ और जोर से हिलाओ हमारा subscribe बटन